Hello everyone, welcome to my channel Exam Store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं VDO 2018 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, तो इसको आप लोगों को पता ही होगा कि 24 मार्च को जो है इसका रिजल्ट जो है रद्द कर दिया गया था। आप लोगों को भी पता होगा, बहुत सारे स्टूडेंट लगातार परेशान हो रहे थे और बार बार मैसेज कर रहे थे क्या ये दोबारा एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा या नहीं। तो उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं फ्रेंड कि क्या ये एग्ज़ाम का रिजल्ट आएगा या फिर दोबारा एग्ज़ाम कराया जाएगा, सब कुछ इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो फ्रेंड, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो और बेल बटन पर क्लिक कर दो, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, साथ में इंस्टा और ट्विटर का भी लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके फॉलो भी कर सकते हैं। और ट्विटर पे ज़रूर जुड़े, वहाँ पे जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग ट्वीट करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तो आप लोगों को ट्विटर से ज़रूर जुड़ना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है। अभी मैं आपको ट्विटर का भी रुख दिखाऊंगा कि वहाँ पर लगातार जो है किस प्रकार ट्वीट किया जा रहा है, आप लोगों को भी ट्वीट लगातार करते रहना है। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं फ्रेंड। तो गाइस, यहाँ देख सकते हैं, एक जो आपको यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा कि ग्राम पंचायत अधिकारी की रद्द भर्ती की लिखित परीक्षा पंचायत चुनाव के बाद। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ देख सकते हैं आपके आपका फिर से री एग्जाम कराया जाएगा। जो है जो भर्ती रद्द कर दी गई थी VDO 2018 की, उसकी जो है एग्ज़ाम कब कराई जाएगी, तो पंचायत चुनाव के बाद जो है उसका एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की रद्द ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, समाज कल्याण व समाज कल्याण पर्यवेक्षक सामान्य चयन भर्ती 2018 की लिखित परीक्षा पंचायत चुनाव के बाद नए सिरे से कराने की तैयारी में है। यानी फिर से आपका दोबारा जो है एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो यहाँ एक बात तो आपको क्लियर हो गई कि एग्ज़ाम दोबारा आपका कराया जाएगा। इसमें सभी चौदह दशमलव दो सात लाख आवेदकों को शामिल करने की योजना है, यानी पूरे कैंडिडेट को जो है इसमें फिर से शामिल किया जाएगा। ये जो है थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है। आयोग ने गत 24 मार्च को ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, समाज कल्याण व समाज कल्याण पर्यवेक्षक सामान्य चयन भर्ती 2018 की लिखित परीक्षा को रद्द कर दिया था। 22-23 दिसंबर 2018 को यह परीक्षा कराई गई थी और इस परीक्षा के लिए चौदह लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ बहत्तर अभ्यर्थी पंजीकृत थे, यानी इतने लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। दो दिनों की लिखित परीक्षा में नौ लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बारह अभ्यर्थी शामिल हुए थे, यानी इतने लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था चौदह लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ बहत्तर। और कितने लोगों ने परीक्षा अभ्यर्थी में शामिल हुए थे, तो नौ लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बारह अभ्यर्थी शामिल हुए थे। परीक्षा रद्द होने के बाद से ही अभ्यर्थी इस भर्ती की आगे की योजना को लेकर बेचैन है। आयोग के एक वरिष्ठ अधिकारी, कौन फ्रेंड, तो वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि वर्तमान में पंचायत चुनाव चल रहा है। सबको पता है कि पंचायत चुनाव चल रहा है, इसके बाद जो है बोर्ड का एग्जाम जो है होने वाला है। इसके बाद यूपी बोर्ड की परीक्षाएं प्रस्तावित हैं।
आयोग रद्द की गई परीक्षा का आयोजन जल्द कराना चाहता है। तो यहाँ देख सकते हैं आयोग भी आपका एग्ज़ाम तुरंत कराना चाहता है। आयोग अपनी अगली बैठक में इस परीक्षा के संबंध में विचार कर सकता है। आयोग की अगली बैठक कब होने वाली है? तो पाँच अप्रैल को प्रस्तावित है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पाँच अप्रैल को यूट्यूब पे और फिर आपको वहाँ पे भी ट्विटर पे भी लगातार ट्वीट करते रहना है। तो चलिए उसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। और यहाँ देख सकते हैं 2.49 लाख अभ्यर्थियों ने कराए वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो आया है ओटीआर। एक बार इसमें जो है आपको बिल्कुल सही से जो है ओटीआर को फिल करना है, क्योंकि करेक्शन जो है अभी तक इसमें लगभग हुआ नहीं है किसी का, तो इस वजह से आप लोग को इसको ध्यान से करना है। और कल एक दो और प्रॉब्लम आ रही थी, स्टूडेंट बता रहे थे कि इसमें जो है आप लोगों का वो जो है ओटीपी नहीं आ रहा था, यानी वन टाइम पासवर्ड जो होता है रजिस्ट्रेशन करने जितने भी कैंडिडेट जा रहे थे तो उनके पे जो है ओटीपी ही नहीं आ रही थी मोबाइल पे, तो ये भी कुछ देखने को मिला है। तो अब चलिए मैं आपको ट्विटर के माध्यम से भी फ्रेंड दिखाता हूँ आप लोगों को क्या करना है ट्विटर के माध्यम से। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं जो मैं आपको ट्विटर पे यहाँ पे लेके आया हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं इतनी भी जल्दी क्या है साहब, लोअर 2019 मेंस कराओ, 15,000 अभ्यर्थी हैं केवल। हैशटैग वीडियो 2018 भर्ती में कहीं आपने ही तो गड़बड़ी नहीं की है जो आनन फानन में परीक्षा निरस्त कर दोबारा आयोजित कर रहे हो, एसआईटी जांच तो पूरी हो जाने दो। यहाँ देख सकते हैं लगातार जो ट्विटर पे भी ट्वीट कराया जा रहा है और ट्वीट किया जा रहा है। ओके फ्रेंड, तो आप लोगों को भी बस क्या करना है, यहाँ पे आना है, लगातार ट्विटर पे ट्वीट पे ट्वीट करते रहिए फ्रेंड। ओके, और पाँच अप्रैल को देखिए क्या जो है आता है उसके बारे में भी हम लोग देखने वाले हैं। तो यहाँ पे आके सब लोगों को ट्वीट लगातार करते रहना है गाइस। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं लगातार जो स्टूडेंट ट्वीट पे ट्वीट, अभी मैं आपको लेटेस्ट ट्वीट दिखाता हूँ। तो देखिए आठ मिनट पहले यहाँ पे एक ट्वीट किया गया है नीतीश यादव सैनी के द्वारा। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।